Hello students, today we start class 10th chapter6 exercise 6.5. बेटा please like share and subscribe this channel. Question number 7 देखिए, prove that the sum of the square of the sides of the rhombus is equal to the sum of the squares of the diagonal. आपको बेटा एक रोम्बस दिया गया है, ये आपने एक रोम्बस बनाया। ओके बेटा, इसमें ए बी सी डी इसकी जो साइड्स होती हैं चारों के चारों इक्वल होती हैं और इसके जो डायगोनल हैं वो बाइसेक्ट करते हैं एट 90 डिग्री पे। ठीक है बेटा, ओके क्लियर है बेटा। और आपने, अ, यहाँ पे जो प्रूव करना है वो ए बी का स्क्वायर, बी सी का स्क्वायर, डी सी का स्क्वायर और ए डी का स्क्वायर जो होगा इक्वल होगा ए सी का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर। ठीक है, जो इसकी चारों साइड का स्क्वायर उनका सम और इक्वल होगा किसके, दोनों डायगोनल के, अ, सम का। ठीक है, दोनों डायगोनल के स्क्वायर के सम का। ओके बेटा, तो चलिए आप इसको, अ, डायग्राम को बनाएंगे और लिखेंगे। आपने बेटा ये डायग्राम बनाई इसकी, ठीक है, A B D A B C D is a rhombus and, uh, A C and B D bisect कर रहे हैं एट 0 पे। ठीक है, तो ए सी और बी डी इसके दो डायगोनल हैं। क्लियर है बेटा, रोम्बस में चारों साइडें इक्वल होती हैं। आपको प्रूव करना है इन चारों साइडों के सम का स्क्वायर इक्वल टू डायगोनल के स्क्वायर, अ, डायगोनल का जो स्क्वायर है और उनका सम। ठीक है बेटा, चलिए तो प्रूव करते हैं सबसे पहले हम। तो जो हमारे पास डायगोनल होते हैं आप लिखेंगे in, in rhombus diagonal, diagonals bisect each other at 90 degree. ठीक है, जो भी हैं आपके पास जो डायगोनल हैं दोनों वो क-, किस पे बाइसेक्ट करते हैं, 90 डिग्री पे। और बेटा ए ओ यहाँ पे इक्वल हो जाएगा ओ सी के and B O equal to हो जाएगा ओ डी के। और हमारे पास अगर इनके जो एंगल आएंगे A O B is equal to B O C is equal to C O D is equal to D O A, और चारों के चारों, अ, किसके इक्वल हो जाएंगे, 90 के इक्वल। ओके बेटा, तो यहाँ पे हमारे पास ये क्या है, अ, आप राइट ट्राइंगल बन गया, ए ओ बी भी राइट ट्राइंगल है, B O C and C O D सारे के सारे आपके पास क्या हो गए, राइट ट्राइंगल। तो आप लिखेंगे in right triangle A O B. Okay बेटा, यहाँ पे आप यूज़ करेंगे Pythagoras theorem, by, by Pythagoras theorem.
ठीक है, पाइथागोरस थ्योरम आप यूज़ करेंगे तो हाइपोटेन्यूज ए बी है यहाँ पे, तो A B square is equal to O B square plus O A square. Okay, तो ए बी स्क्वायर यहाँ पे बेटा ओ ए स्क्वायर और ओ बी स्क्वायर जो है वो क्या है, ओ बी है हाफ ऑफ बी डी, तो आप लिखेंगे हाफ ऑफ बी डी का स्क्वायर प्लस ओ ए जो है वो क्या है आपके पास, हाफ ऑफ ए सी का स्क्वायर। ठीक है, क्योंकि आपने अभी प्रूफ किया ऊपर कि ये जो डायगोनल है बाइसेक्ट मतलब दो हिस्सों में डिवाइड होते हैं और ईच अदर एट 90 डिग्री और साथ में 90 डिग्री का एंगल देते हैं हमें। ठीक है बेटा, यहाँ पे आ जाएगा A B square is equal to B D square upon, ये बी स्क्वायर हो जाएगा टू टू ज़ा four plus A C square upon four. अब यहाँ पे फोर आपने एलसीएम ले लिया, फोर इधर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, A B square is equal to B D square plus A C square. ठीक है बेटा, अब आप यहाँ बता देंगे जो ए बी है वो इक्वल था हमारे पास, रोम्बस की च-, चारों साइडें क्या थी, इक्वल थी। ठीक है, आप लिख देंगे because A B equal to B C equal to C D equal to D A. तो आप यहाँ पे देख रहे हैं फोर टाइम्स है इनका स्क्वायर, तो आप ऐसे कर देंगे A B square plus B C square plus C D square plus D A square is equal to B D square plus A C square. तो हैंस प्रूफ, आपको यही प्रूफ करना था, प्रूफ हो गया आपके पास। यही प्रूफ करना था ना, sum of the square of the, uh, four side of the rhombus equal to the two, uh, sum of the square of the diagonal of the rhombus. ठीक है, तो हैंस प्रूफ। Thank you.